हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं RJ न्यूज़ और Bollywood की लेटेस्ट खबरों के साथ मैं मिथिलेश निषाद आपका स्वागत करता हूं। केंद्र सरकार के कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसान आंदोलन को 70 दिन बीत चुके हैं। वर्तमान समय में दिल्ली सहित लगे सभी राज्यों की सीमाओं पर सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है और प्रदर्शन करने वाले जगहों पर इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। हाल ही में हॉलीवुड की पॉप सिंगर रिहाना ने ट्वीट करते हुए किसान प्रोटेस्ट का समर्थन किया। इसके बाद Bollywood अभिनेत्री कंगना रनौत ने उनके इस ट्वीट पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए खूब खरी खोटी सुनाई है। रिहाना ने ट्वीट करते हुए कैप्शन में लिखा कि हम इस बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं, हैशटैग फार्मर प्रोटेस्ट। इसके बाद कंगना रनौत ने अपनी नाराज़गी जाहिर करते हुए ट्वीट पर लिखा है कि कोई भी इस बारे में इसलिए बात नहीं कर रहा है क्योंकि ये किसान नहीं बल्कि आतंकवादी हैं जो देश को बांटना चाहते हैं ताकि चीन हम पर कब्जा कर ले और यूएसए जैसी कॉलोनी बना दे। शांति से बैठो बेवकूफ़, हम तुम जैसे मूर्ख नहीं हैं जो देश को बेच दें। इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया यूजर्स ने कंगना को ट्रोल करना शुरू कर दिया। कंगना रनौत हमेशा काफ़ी चर्चा में रहती है। वे एक बार फिर से चर्चा में है। दरअसल उन्होंने अपने भाई अक्षत, बहन रंगोली चंदेल और दो कजिन को चंडीगढ़ में फ्लैट गिफ्ट किए हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक कंगना ने ये चार आलीशान फ्लैट्स चार करोड़ रुपए में खरीदे हैं। चंडीगढ़ के पॉश इलाके में उन्हें लग्जरी फ्लैट्स गिफ्ट किए हैं। यह प्रॉपर्टी चंडीगढ़ एयरपोर्ट के नज़दीक हाई स्ट्रीट एरिया में है, जहां आसपास अच्छे मॉल्स और रेस्टोरेंट्स हैं। हिमाचल प्रदेश के लोग हमेशा चंडीगढ़ में घर खरीदने का सपना देखते हैं और कंगना का यह कदम वाकई उनके भाई बहनों का सपना पूरा करने के लिए है। दक्षिण अभिनेता प्रभास और तानाजी प्रसिद्धि निर्देशक ओम राउत की फिल्म आदि पुरुष की शूटिंग आज मुंबई में शुरू हो गई है, लेकिन इसके साथ ही यहां से चौंकाने वाली जानकारी सामने आ रही है। मिली जानकारी के अनुसार प्रभास स्टारर इस मेगा बजट फिल्म की शूटिंग के सेट पर एक खतरनाक आग लग गई है, जिसकी तस्वीरें इस समय सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही हैं। शूटिंग शुरू होने के कुछ घंटों बाद एक खतरनाक आग लग गई, जिससे उत्पादन के अनुसार बहुत नुकसान हुआ है। हालांकि यह बताया गया है कि निर्देशक ओम राउत और फिल्म की टीम सुरक्षित है और किसी भी तरह की जान नहीं गई है। लेकिन फिल्म की शूटिंग के लिए लगाया गया ग्रीन क्रोमा पूरी तरह से नष्ट हो गया है, जो मेकर्स के लिए एक बड़ी क्षति है। इस घटना की खबर सोशल मीडिया पर तेज़ी से फैलने लगी है, जहां मौके की ताज़ा तस्वीरें सामने आ रही हैं। भारत में चल रहे किसान आंदोलन की गूंज अब हॉलीवुड इंडस्ट्री में भी पहुंच गई है। Pop singer Rihanna, model Amanda Cerny, climate change activist Greta Thunberg के साथ अब adult film star Mia Khalifa ने भी किसान आंदोलन को लेकर ट्वीट किया है। उन्होंने किसान आंदोलन का हिस्सा बनी महिलाओं का प्रदर्शन करते हुए तस्वीर शेयर की। इस तस्वीर में महिलाएं फार्म को मारना बंद करो का बैनर लिए नजर आ रही है। मिया खलीफा ने कैप्शन में लिखा, मानवाधिकार उल्लंघन, ये क्या हो रहा है। उन्होंने नई दिल्ली के आसपास इंटरनेट काट दिया। Hashtag farmer protest. Mia Khalifa का यह ट्वीट सोशल साइट पर काफ़ी वायरल हो रहा है।
साउथ फिल्मों के सुपरस्टार रवि तेजा की हाल ही में रिलीज हुई फिल्म क्रैक बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई है। अब उनकी अगली फिल्म खिलाड़ी की रिलीज डेट भी सामने आ गई है। दिलचस्प बात यह है कि इस फिल्म के लिए दर्शकों को लंबा इंतजार भी नहीं करना होगा। रवि तेजा स्टारर फिल्म खिलाड़ी बनकर पूरी तरह से तैयार है, बस जल्द ही सिनेमा घरों में पहुंचने वाली है। इस फिल्म को निर्माता निर्देशक जल्द ही रिलीज करने वाले हैं। फिल्म का ऐलान करते हुए रवि तेजा ने बताया है कि उनकी ये अपकमिंग फिल्म खिलाड़ी 28 मई को सिनेमा घरों में पहुंच रही है। रवि तेजा ने ट्वीट कर कहा, चलिए 28 मई से सिनेमा घरों में खेलते हैं। बता दें कि इस फिल्म में रवि तेजा डबल रोल में नजर आने वाले हैं। फिल्म का दमदार टीजर बीते दिनों ही निर्माताओं ने रिलीज किया था, जिसमें रवि तेजा का स्वैग देखते ही बन रहा था। फिल्म खिलाड़ी के टीजर को मेकर ने क्रैक स्टार के बर्थडे पर रिलीज किया था। टीजर ने दर्शकों को खासा इम्प्रेस किया और ये टीजर सोशल मीडिया पर मिनटों में ही छा गया था।